जिसा लगातार पिछले कुछ दिनों से ये चर्जा आपने सामने आई ही रही थी आप सब लोगों ने मीडिया के माध्यम से 7 तरीक को एग्जिट पोल भी दिखाये थे और 10 तरीक को अब जो आज चुनाव प्रिणाम आया है इस चुनाव प्रिणाम में देश्वर में भारतिजिंदा पाइटी के प्रती जो समर्थन है वोम सब को धन में आया है पांच चुनाव हुए थे पांच राज्यों में उत्रपदेश उत्राखंड गोवा मनिपूर और पंजाब जिसमें से चार राज्यों में एकदम जिसको कहना चीए कमफटेबली बड़े सुईधा जर्य तरीके से वहुमत के साथ भारतिजिंदा पाइटी के सरकार बन रही है किवल एक पंजाब ऐसा प्रांथ है जिसमें आम आद्वी की पाइटी के सरकार बन रही है पहले से ही जैसे हम को पता है कि पंजाब में कभी भी भारती जिन्ता पाइटी के सरकार पहले भी नहीं रही और चुनाव लड़ने के नाते भी अब से पहले मातर 23 विधानसवा सीटों को लिए लोग चुनाव लड़ते थे इस बार पहली बार इतने 70-70 सीटों पर बारती जिन्ता पाइटी अपने चुनाव चिन पर कमल के निशान पर चुनाव लड़ी है क्योंकि पहली बार जब भी कोई इस प्रकार का बड़ा चुनाव कोई एक स्टेट में पर पार्टी जड़ती है तो ऐसा कभी भी हम सोचते नहीं के पहली बार में ही हमरी जो सरकार बनेगी अर्याना में भी आपने देखा के जब हमने अकेले चुनाव लोड़ना शुरू क क्योंकि 1996 में मारी मिली जोली सरकार आई थी 2000 के बाद लगातार हमने फिर अखेले चुनाव लड़ना शुरू किया जिसका परिणाम 2014 में मिला हमको तो स्वाविक है पंजाब में अभी और हमें संगर्ष करना पड़ेगा और हम आगे बढ़ेंगे हर्याना में सफलता पूर पंजाब के हमारे कारकरता भी और जो स्पोर्ट हम से उप पाएगी हम भी करेंगे ताके पंजाब में हम अपनी गति आगे बढ़ा पाएं लेकिन चार प्रदेशों में भातिजनता पालिटी के कारकरताओं को बढ़ाई देता हूं और चारों प्रदेशों की जिन्ता को भ बढ़ार पढ़ करता हूं और उनको शरी जाता इस बात का क्योंने भातिजनता पालिटी की नीतियों पर विशेश तोर पर हमारे केंद्रिय नेतरतों देश के वजान मंत्री आधनी श्री नेंदर मोधी जी हमारे घ्रयमंत्री श्री अमर्शा जी अँग्ष श्री जेगत् करते हुए और मैं इस बात का जरूर जनता को धन्यवाद करता हूं कि हमारी मीतियों पर विचारधार पर उन्होंने और विश्वास किया है और हमको एक बहुमत दिलाया है कि अधिकी पहली बात तो यह है कि अगर हम देश के अंदर पायटियों के साथ मुकाबला करें तो भाते जिनता पायटियों कॉंग्रेश आज भी दो ही राष्टिय दाल से जो अधिकांश प्रांतों में और अपनी उपस्तिती चाहिए राज के माध्यम से चाहिए वक्षी प विचार है वह मैं समझता हूं देरे देश की जनता उसको छोड़ती जा रही है क्योंकि कॉंग्रेश की जो काम करने की पद्दती रही है वो लोग नेताओं के ताकत को जोड़ करके इसकी ताकत है इसकी ताकत है कंबिनेशन अफ लीडर्स ऐसी वह अपनी ताकत बना करके पुर्डेश कि अचनलते रहे हैं लेकिंज स्थे सीधे अपनी विचारदारा के माद्यम से अपने उपलबदियों के माद्यम से जंता की हित में काम करती है कि करति विशह को ज jij sigh gonna सरकारी सहायता होती है सरकार in when Line Senai खास करके अनुस जाती कास करके पिछला वर्ग वर्गों में अगर आगर विचार करें तो फिर युवा को रोज़गार चाहिए शिक्षा समाज को चाहिए तो ऐसे सारे विशे मैलाओं की भी बहुत से तरह की कठाईयां तकलिफ होती हैं उनको दूर करने के लिए मैलाओं के स्कीम में 12 दिनता पार्टिय ने शुरू की उज़ुला स्कीम है और फिर उसमें घरगर पानी देने की स्कीम है कहीं जंधन अकाउंट खूलने के बाद मैलाओं के खातों में सीधा पैसा देने की बात कही है हमने मैलाओं का हमने हर्याड़ा में तो जैसे उद्ध्रमत उद जिन वर्गों को सरकार की सहता के आफशक्ता ज़्यादा होती है ऐसे वर्गों का काम करने से एक मेसेज आता है कि जनता की भलाई के अगर कोई विचार दरा कोई पायटी का काम करने का तरीका तो भरतिंता पायटी का है कॉंग्रस ने मेंशन नारे लगाए है गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ लेकिन नारों के आगे बढ़ करके उन्होंने को इसके लिए पदती दी हो को इसके लिए प्रत्यक्ष काम दिया हो कोई प्रोग्राम दिया हो ऐसा कभी नहीं किया है कि वह नारों से नहीं बनता है प्रत्यक्ष जमीन पर काम ज कि कि कोई पार्टी एक या दो प्रदेशों में आती है तो उसको कोई आसा नहीं कह सकते हैं कि विकल्ब बन करके कोई देश्वापी काम कर लिया है ऐसे तो पहले भी होती रही है आकर कॉम्मिनिस्ट भी कभी दो तीन प्रांथों में लगातार आते रहे हैं इस प्रकार के उधान और भी मिल सकते हैं कि एक या दो प्रदेशों में आये हैं अब इनके पास दो प्रदेश आये इसका यर्थ है नहीं है कि कोई राश्टी विकल्ब यानि इस रूप में खड़े हो गए हैं उपस्तति इस नाते से राज में है नहीं है तो भी कॉंग्रस क कि उपस्तित्यों आमादवी पार्टी से ज्यादा अभी भी है अब उनका अपसी संगर्ष है आपसी विचारदारा के लड़ाई में लेकिन आमादवी पार्टी की जो विचारदारा है उसको भी मैं बेलकुल ठीक नहीं मानता हूं उदेशित में यह कभी नहीं है कि हम जन इस प्रकार के वर्ग को अपने पेरों पर खड़ा करने के लिए अगर आप कुछ करते हैं तो एक स्थाई व्यवस्था बनती है लंबे समय तक समाज को सुखी बनाने के लिए कारगर पदती है इसलिए जनता इस बात को निश्यूरुप से समझेगी आखिर किवल पंजाब इस प्रकार से फ्री और दिली में तो चोके साधन संपर प्रदेश है फिर इस चीज को स्विकार करने के लिए बहुत से अइसे वहां एरियाज है जो कि जो प्रेडिया बाकि सभेरिया वाहां गैप बहुत है दिली करना या तो बहुत निमन लेवल प्रेडिया लोगों का जो इंकम यानि उनके कारण से जो नंका है और जो इंकम दिली में होती है तक्सेशन ये वो सब जबके फर्स दिली सरकार का बहुत कम है तो वो सारा पैसा उनको फ्रीवाट में काम आ गया अब पंजाब में उनकी एक परकार से परिक्षा होगी नहीं भी प्रमिशन नहीं देगी कि आप कोई भी एक पैसा और मुफट में बाट देंगे किसी को पहले पंजाब संकट में हम अर्याड़ा में अपने सब्सक्राइब को 25 परसंट से नीचे रखे हुए और पैसा कहीं से बाटना होता को कहीं से लाना भी पड़ता है और जिस परकार की लिपी नितिक राश्टियर दल की बॉर्डर स्टेट में प्रोशी देशों के सब दील करने की होती है एक बहुत बड़ी समस्या मुझे भाह लग रहा है कि कहीं सी नाजार। उसको टेकल ना कर पाए क्छले जो नहीं विचार के नाते से कई बार उन्हों जो टिपनियां की है वो टिपनियां बहुत घातक टिपनियां की हैं अलगावादी ताक्तों के साथ खड़े होने की जो उन्होंने अपनी मंशा दिखाई है यह भी अपने हमें खतरनाक पहलू है पंजाब को शुरक्षित रखन अभी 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 अब है पॉस्षय में आएगा कि शूव में आईगा तोटे में लेने में हर्याना पंजाब की कि लड़ाई है와 और पानी में दिल्ली हर्याना की लड़ाई है चो रहए Craft हमादी पाईटी की शरकार लेने वाली आई तो देने वाली है तो अःटने है कि प्रवोसी प्रदेशों में किसी की भी सरकार आए हम हमेशा सजग रहते हैं कभी भी किसी एक प्रवोसी धर्म को निभाने का विश्य होता है और कहीं पूरे अंचल के विकास की बात आती है तो सब सरकारों से मिलके पहले भी चलते रहें प्रवोसी प्रदेशों का जैसे होना चाहिए वैसे सबकार है वो हम भी रखेंगे और दिली में उनकी सरकार रही है तो इस चीज में कहीं उन्होंने भी कोई हमारे के जूरी बनाई ऐसी नहीं है प्रदूशन की लड़ाई के अंदर हम लोग इकठे भी खड़े रहे हैं तो प्रदूशन के मौमले में पंजाब और हरेना प्रदूशन लगते थे उनकी सरकार आगी अब उनके लिए काफी चुनोती रहेगी आरोप लगाने मैं करूं पानी भी आप दूशन भी और बहुत दूश्य आएंगे क्योंकि एक तरफ दिली में वह हमारे परोसी हैं दूसर पंजाब में परोसी रहेंगे तो जो बहुत आसानी से एक दूसरे प्रदेश के उपर बाते फैक नहीं किया थी तरह सोच समझ के प्रदेश के माना गया और एक पंजाब के सबस्ते जिसकी साइस मार्च को इसको उटाया जाना था उसको शे मिने के एक्टेंशन दीगी है विशे आएगा टूके हमने लिए विशे कहा है तो उसके पर विचार केंदर करेगा किए जिस पर जिन प्रदेशों का इसमें स्टेक होता है स्टेक होल्ड़स सब्सक्राइब पंजाब हां राज्थान है ब्रणीकर वाएडेश के था टव्सक्री बड़ेश दिखाया था तोटिके में बताना कुछ बाते हैं एक बाते हैं कि यह तो आ रोप कोई भी किसी के उपर लगाया गांड़ नियुनतम स्थर पर चला गया कौन ऊपर आ और तक पर आथा आखर एक समय साथ था कि भाते जनता प्राइटी देश में नीनतम स्थ पर आगे तो यह तो यह तो यह तो यह तो जोती जनता जनार्दन होती है जैसा डिलीवर करेगी पारटी वैसा जनता उसमें पर साथ देगी अब से पहले यह देखा जाता था कि जो सियम है मौजुदा और पूर सियम है वो अच्छे सिती में रहते हैं लेकिन पंजान में और उत्रखन में जिस तरीकी के तर्टीजे रहे हैं कि यह तो प्रदेश में पूरे मुचुनाओ नहीं हो हरे कंडिट एक या दो सीटों पर लड़ते हैं हाँ दो सीटों पर लड़ने वाला भी दोनों सीटों पर पिशे रजा यह थाड़ा ज्यादा चिंता की बात होती है लेकिन एक ही सीट पर अगर कोई सीम लड़ता है तो उसके लिए वो प्रदेश में पूरे मुचुनाओ नहीं लड़ रहा है किसी एक विदानसवा सीट में लड़ रहा है तो एक सीट में कभी-कभी ऐसा होता है वोटर का मूड होता है को दूसरा कंडिट उनके मुकाबले म कौन आता है जाती कर समीकन कैसे बनते हैं किसी एक सीट के चुनाव को प्रदेश के चुनाव से नहीं जोड़ना चाहिए अब उत्राखंट में मालों दामी जी हार के लेकिन सरकार तो फुल भी बीज़ेपी की बन रही है तो इसका मतलब भातियनता पाइटी वहां पिछरी अब यह ठीक है कि कई बार एंटी इंकम में सी इतनी जादा हो जाती है और उसमें से दूसरा आर्थ भी है कभी-कभी एंटी इंकम में सी काम करती है कभी-कभी प्रो इंकम में सी काम करती है जहां सरकार रिपीट होती है वहां प्रो इंकम में सी काम करती है लेकिन जहां सरक सरकार की सारे दल यानि सरकार बनाने वाले मुख्य सारे दल आर जाएं तो इसका लोग कहना कि उनके प्रती लोगों का जिसको जाना चीए कि मौ भंग हुआ यानि बड़े नेताओं के प्रती बाकी पार्टियों के प्रती और एक ही विशह चल पड़ता है कि नहीं एक बार न तक चर्चा चल रही है कि जो आने वाले दिनों में जैसे आपने भी कहा कि ने गुला कर देखते हैं कि क्या यह स्टेबल रहेंगे इस पर बात करना बहुत पहले कमेंट करना यह भी ठीक नहीं है और इसमें चुकि इंटरन मामला है अमादी पार्टी का वो क्या करेंगे उ है जो सर्थें चल लिए कि अरियाना पुछ एक ने तासर बाट भी जो रहे थे कि कोई पार्टी मिल जाए विकल्प मिल जाए नया तो असर क्या देखते हैं कि अभी तो हमारे आदे समय से भी कम समय हुआ है हमारे पास हमें भी प्रयाबत है और हम जैसे मैंने बताया कि जो समाने गरीम समाज को खड़ार रखना है उसको सहयता करनी है समाज की सहयता विशाय तो उसका वेल्फियर कैसे किया जा सकता है जिसका प्रभावी होगा मैं इनकी विचारदरा को तो ज्यादा मैं इस पर टिपनी नहीं करूंगा भी कोई विचारदरा है भी नहीं यहां परटि पनप के आए है कि मुफद बांटो मुफद बांटो अब यह कोई विचारदरा नहीं है लेकिन जहां तक पंजाब में क्योंकि कमोनिस्ट पार्टि कमों बेश में पंजाब में भी उनकी पॉकेट्स है उन पॉकेट्स में इनको समर्थन मिला है जैसे किसान यह तो देदर पता लगे जाते हैं कि परवर्टी बढ़ती जा रही है कितने काता कैसर है पंजाम किसानों की पार्टिया यानि जो आंदोलन कर रहे थे वोडर पर लोग मैदान में थे लेकिन कहीं पर भी हजार से जादा वोट करें रही मिले क्या मानते कि पूरी तरह से नहीं था एक बात जना अंधोलन नहीं था यह जो एक जोरदोर हम चोलता तो यह घड है तो यह पर अशर जाता पर म प्सक्राइट में जहां राकेशł रुपार शार में आ पर णनाते हम आध भारत-र पता-भारत-क्कै कि अपनी शीट पर वहत्जिन्दापटी जीते हैं जैसे आपने कहा लखिमपुर में पूरा वहत्जिन्दापटी शुट किया है पूरे पश्मी इंतर्प्र जहां मानते थे कहां मांसुर प्रभाव जाएगा कोई प्रभाव नहीं हुआ राजिनितिक प्रभाव किसानों का किसानों का उनको समस्चा के बारे में अब गलत फीडिंग हो गई एक लाइन से ट्रेक से उतर गए और अल्टिमेटली में गणिमाद दोंगा प्रधानमत्री जी को के उस समस्चा को कहीं आगे ना बढ़े तो यह अच्छे स्टेप को भी वापस लेना पड़ा और यह इस ऐसे मॉफ़ को ले ना परता है आज आज मैंने उटाजाओ को शुब्तामना दीए कि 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 अ